Good morning students. Students, मैंने दो दिन पहले भेजा था आपको पीडीएफ बनाकर Binders के बारे में। तो मैंने बोला था कि इसको कॉपी पे लिख लिख लो, जो एग्ज़ाम में नॉर्मली आता है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। आज का जो पीपीटी है वो Binders के ऊपर है। इस बाइंडर के आपने कुछ ज़्यादा याद नहीं करना, आपने सिर्फ इसकी डेफिनेशन याद करनी है और जो इसकी प्रॉपर्टीज़ है, पाँच या छः प्रॉपर्टीज़ हैं सिर्फ और सिर्फ वो याद करनी है। अगर आपको पाँच नंबर में या सात नंबर में क्वेश्चन आए तो आपने डेफिनेशन लिखकर इसकी प्रॉपर्टीज़ लिख देनी है। लेकिन आपको समझाने के लिए मैं, मैंने कुछ ज़्यादा स्लाइड्स बनाई हैं। We have to dye fabric. Dye fabric का meaning we have to colour the fabric. कपड़े को हमने रंग करना होता है, कलर देना होता है। To look, to look it more pleasing and to increase value of it. इसको ज़्यादा सुंदर दिखाने के लिए और इसकी वैल्यू को इंक्रीज़ करने के लिए। अगर कोई कपड़ा हो, उसका डाई ना उसको किया हो, उसको कलर ना हो, तो उसकी इतनी वैल्यू नहीं होगी जितना कलर करने के बाद होगी। साथ में अगर सिर्फ वाइट, ब्लैक या ग्रे कपड़ा ही हो तो उसकी इतनी वैल्यू नहीं पड़ती जितना डाई करने के बाद, कलर देने के बाद पड़ती है। There are two types of colouring matter depending upon the attraction of colour toward textile. जो कलरिंग मैटर है हम उसको दो भागों में डिवाइड कर सकते हैं। नंबर एक पर dyes. Dyes are those colours which are normally water soluble and can be applied to textiles in aqueous medium और in sometimes in oil, and these have attraction towards textile. जो डाइज हैं जो हम नॉर्मली यूज़ करते हैं, 95% नॉर्मली कपड़े को कलर करने के लिए हम डाई यूज़ करते हैं, ये वो वाले कलर हैं जो कि नॉर्मली पानी के अंदर ये घुलनशील हैं। These are water soluble और इनको हम नॉर्मली अप्लाई करते हैं एक्वस मीडियम में। एक्वस मीडियम का मतलब पानी में पहले हम इसको घोलेंगे डाई को बाकी केमिकल्स के साथ, और फिर उसको हम ट्रीटमेंट देंगे फैब्रिक को इसके साथ, उसको कलर करने के लिए। और डाइज की जो एक विशेष बात है ये है कि dyes have attraction towards textiles. जो डाइज है उनकी कपड़े की तरफ अट्रैक्शन होती है। वो कपड़े अगर हम पानी में डाइज को घोलें, साथ में कपड़ा डालें और उसको हाई टेम्परेचर करें, तो जो डाइज है वो ऑटोमेटिकली अपने आप ही कपड़े के अंदर जाने लगती हैं। और नंबर दो पर कलर, कलरिंग मैटर है pigments. Pigments are those colours which are not water soluble. Pigment जो हैं वो वाटर सोलबल नहीं होते, पानी के अंदर घुलनशील नहीं होते, and can't apply to textile without the help of binder. वो हम इनको टेक्सटाइल के ऊपर हम अप्लाई नहीं कर सकते। अगर हमने अप्लाई करना है तो हमें किस क्या यूज़ करना पड़ेगा, बाइंडर। बाइंडर की मदद से हम पिगमेंट्स को टेक्सटाइल को रंग देने के लिए, कलर देने के लिए, फैंसी डिज़ाइन करने के लिए हम यूज़ कर सकते हैं।
आगे जो फिगर है वो देखिए, working of binder along with pigment on textile surface. यहाँ पे जो डॉटेड है, जो जो ट्रेन की पटरी की जैसे लग रहा है, वो फैब्रिक है। और सबसे पहले लेफ्ट साइड पे आप देखो एक सोल्यूशन बनाया गया है बाइंडर का पिगमेंट के साथ, और साथ में हम दूसरे केमिकल भी यूज़ करते हैं जैसे फिक्सिंग एजेंट या थिकनर। ये वाला सोल्यूशन बनाएंगे, ये वाला सोल्यूशन बिल्कुल थिक होगा। जैसे पानी, जैसे पानी होता है तो पानी तो बिल्कुल ही उसका फ्लो नॉर्मल होता है ना, लेकिन हम इसको सोल्यूशन इतना थिक बनाते हैं कि ये नॉर्मली फ्लो नहीं हो पाता। जैसे कि फेविकोल का हो गया, ये बहुत थिक सोल्यूशन है फेविकोल का। कोई भी ग्लू या गम लोगे तो उनका सोल्यूशन जो होगा थिक होगा। हम पहले बाइंडर को पिगमेंट के साथ सोल्यूशन के अंदर डालकर हम फैब्रिक के ऊपर अप्लाई करते हैं, जहाँ प्रिंट करते हैं, नॉर्मली प्रिंट करते हैं। प्रिंट करने के बाद फिर नेक्स्ट पे आप देख सकते हो इंक सेटिंग हो रही है। सेटिंग का मतलब कि पहले जो इंक फैब्रिक के ऊपर था, अब वो इंक पिगमेंट और बाइंडर के साथ वो फैब्रिक के ऊपर अटैच हो गया। उसके बाद फिर जो थर्ड स्टेप है वो है फिक्सेशन का। फिक्सेशन में हम क्या करते हैं, हम फैब्रिक को हाई टेम्परेचर हाई प्रेशर पर लेके जाते हैं। हाई टेम्परेचर हाई प्रेशर पर लेने से क्या होता है कि जो बाकी सोल्यूशन है, बाकी जो केमिकल्स है वो तो एवेपोरेट हो जाते हैं, लेकिन बाइंडर और पिगमेंट ये आपस में फिक्स होकर कपड़े के साथ फिक्स हो जाते हैं। और बाइंडर का काम है पिगमेंट को कपड़े के साथ अटैच करना, अपने अंदर वो ऐसे थ्री डायमेंशनल अपनी स्ट्रक्चर बना लेता है कि पिगमेंट उसके अंदर फिक्स हो जाता है, कलर उसके अंदर फिक्स हो जाता है और जो कपड़े के कपड़े के अंदर वो लग जाता है। नॉर्मली ये हम टी शर्ट वगैरह जो निट निट वेयर है हम वहाँ पे हम यूज़ करते हैं बाइंडर को और पिगमेंट्स को। अब आगे देखो, आगे डेफिनेशन है जो आपने याद करनी है। Binders are those film making substances which cling or bind on textiles along with pigments. Binder वो फिल्म, फिल्म जहाँ पे फिल्म का मतलब है एक लेयर, कपड़े के ऊपर एक लेयर, पूरी की पूरी एक लेयर बन जाती है। Binders are those film making substances और लेयर मेकिंग सब्सटेंसेस जो कि टेक्सटाइल के ऊपर, फैब्रिक के ऊपर चिपक जाते हैं और उनके साथ बॉन्ड बना लेते हैं, चिपक जाते हैं अलॉन्ग विद पिगमेंट्स। पिगमेंट्स जहाँ कलरिंग मैटर को वो साथ लेकर चिपक जाते हैं। So colouring matter pigment get attached with fabric with the help of binder. तो इस तरह से जो कलरिंग मैटर है हमारा पिगमेंट, जिसकी अट्रैक्शन बिल्कुल भी नहीं है कपड़े की तरफ, वो बाइंडर की मदद से कपड़े के साथ अटैच हो जाता है परमानेंटली। तो इसका प्रोसेस सीक्वेंस क्या है, सबसे पहले हम प्रिंट पेस्ट बनाएंगे। प्रिंट पेस्ट में होगा पिगमेंट जो हमारा कलरिंग मैटर है, बाइंडर जिसका काम है बाइंड करना, अटैच करना, एक फिक्सर है जो कि बाइंडर की एफिशिएंसी को बढ़ा देता है, और थिकनर सोल्यूशन को थिक करने के लिए, गाढ़ा करने के लिए। ये वाला प्रिंट पेस्ट है, इसको हम प्रिंट करेंगे कपड़े के ऊपर, नॉर्मली निटवेयर के ऊपर। प्रिंटिंग करने के बाद फिर हम करेंगे क्योरिंग। जो क्योरिंग का मतलब है C U R I N G, curing का मतलब है कपड़े को हाई टेम्परेचर हाई प्रेशर पे लेके जाना। क्योरिंग करने के बाद वो फिक्सेशन हो जाएगी बाइंडर की कपड़े के साथ और पिगमेंट के साथ। उसके बाद हम वॉश करेंगे। वॉश वॉश करने का मतलब कि जो भी अगर मान लो कोई चीज़ फिक्स ना हुई हो, जो केमिकल रह गया हो, जो वेपोरेट ना हुआ हो, तो उसको रिमूव करना। वॉशिंग करने के बाद हम ड्राइंग ड्राई कर लेंगे और हमारे पास एक प्रिंट किया हुआ कपड़ा तैयार होगा। नीचे जो मैंने दो फ़ोटो मैंने अटैच किया टी शर्ट्स की, ये दोनों ही पिगमेंट पिगमेंट को अटैच किया गया बाइंडर के हेल्प के साथ। We use binder based printing mainly on knitwear. Knitwear का मतलब है टी शर्ट्स वगैरह। एक तो वोवन होता है, दूसरा निटवेयर होता है। पहले पहली पिक्चर में आप देख सकते हो कि एक लाइन की फ़ोटो बनी हुई है टी शर्ट के ऊपर, और जहाँ पर फिर ये हमने प्रिंट किया बाइंड, हमने अलग अलग तरह के हमने लिए पिगमेंट लिए अलग अलग कलर के, और उनको हमने बाइंडर के साथ, फिक्सर के साथ और थिकनर के साथ हमने एक प्रिंट पेस्ट तैयार करके इस वाइट टी शर्ट के ऊपर हमने प्रिंट किया। प्रिंट करने के बाद फिर हमने उसको हाई टेम्परेचर हाई प्रेशर पर लेके गए हैं, क्यूरिंग की है। क्यूरिंग करने के बाद वॉशिंग, वॉशिंग के बाद फिर हमने ड्राई किया और हमारे पास ये प्रिंट तैयार हो गया निटवेयर का। और जो दूसरी एग्जांपल है जहाँ पे लिखा हुआ है संजय, ये भी सेम एग्जांपल है। तो हमने पिगमेंट यूज़ किया binder along with the binder to fix on the T shirt. Properties of binder ये आपने याद करने हैं। Binders are not colours but helps fixing colours to fabric. जो Binders है वो खुद कलर नहीं है, लेकिन जो कलर्स हैं, दूसरे कलर्स हैं, पिगमेंट्स, उनको जो फैब्रिक के ऊपर अटैच करने में जो हमारी हेल्प करते हैं। नंबर दो पे है binders when heated makes three dimensional structure by polymerization. Binder को अगर हम हीट करते हैं तो वो क्या होता है, वो जो इसके मॉलिक्यूल्स हैं वो आपस में पॉलीमराइज हो जाते हैं। पॉलीमराइज का मतलब कि स्मॉल स्मॉल मॉलिक्यूल आपस में अटैच होकर एक बहुत बड़ा थ्री डी नेटवर्क, एक, एक पूरी पूरी फिल्म बना लेते हैं। और नंबर तीन पर है after printing print paste. Print paste में क्या होगा, pigment plus binder plus fixer plus thickener. Printing करने के बाद हम फैब्रिक को हीट करते हैं हाई टेम्परेचर पे along with along with pressure, जिसको हमने बोला क्योरिंग। और इसकी चार नंबर की प्रॉपर्टीज़ है, it gives somewhat harsh feel to fabric. देखो एक टी शर्ट हमारे पास सामने है जिसके ऊपर कोई भी प्रिंट नहीं है, तो हम उसको हाथ लगाएंगे तो हमको एक सॉफ्ट फील होगा। लेकिन अगर सेम टी शर्ट पर हमने प्रिंट कर दिया, जैसे कि आपने ऊपर देख रहे हो एक लाइन वाली और दूसरा संजय वाली, और अगर हम तब उसको हाथ लगाएंगे, प्रिंट वाली जगह पर हम हाथ लगाएंगे तो हमको हार्श फील थोड़ा महसूस होगा। और, और साथ में जहाँ पर भी, जहाँ पर भी प्रिंट किया हुआ है पिगमेंट को अलोंग विद बाइंडर, तो आप देख सकते हो वहाँ, वहाँ से ना तो पानी क्रॉस हो सकता है और वहाँ से ना ही हवा क्रॉस हो, क्रॉस हो सकती है। तो ये फिर समटाइम्स हमको डिस्कम्फर्ट भी देता है गर्मियों में। अगर पूरी की पूरी टी शर्ट पर ही प्रिंटिंग की हो तो हमको बहुत ज़्यादा डिस्कम्फर्ट होगा।
Most common examples of binders are acrylic copolymer. ये आप सिंपली याद कर लीजिए, एक्रिलिक कोपोलीमर जो होता है जिसकी कॉमन, कॉमनली सबसे कॉमन एग्जांपल है। बच्चों आपने सिर्फ डेफिनेशन याद करनी है और प्रॉपर्टीज़ याद करनी है। अगर हो सके तो प्रोसेस सीक्वेंस याद कर लीजिए, आपको जो पाँच नंबर में या दस नंबर में आपको जो क्वेश्चन जरूर आएगा।